दूस्तों टली प्राइम की इस वीडियो में आप सिखेंगे सेल्स बिल पर कस्टमर की कॉंटेक्ट डिटेल्स कैसे डालें जब भी हम किसी customer या supplier का laser create करते हैं तो laser बनाते समय हमें contact details डालने का option दिखाई नहीं देता है जिस कारण से हम contact details नहीं डाल पाते हैं और यही कारण है कि sales invoice पर customer की contact details दिखाई नहीं देती हैं तो आज के इस वीडियो में हम यहीं बताने जा रहे हैं कि party के laser में contact details कैसे add करें और उन्हें bill पर कैसे print करें इसके लिए हम एक sales invoice बना कर देखते हैं हमने सतीश traders को sony tv 20 inch के दो नग 20,000 रुपए प्रती नग के हिसाब से उधार बेचे party account name में हमें सतीश traders का laser select करना है पर इस party का laser बना हुआ नहीं है तो हम create पर जाकर इसे create कर लिते हैं यहाँ पर party की details टाइप कर देते हैं हम इस party की contact details भी डालना चाहते हैं पर यहाँ contact details डालने का option दिखाई ही नहीं दे रहा है तो उसके लिए यहाँ laser creation screen पर control और eye keys प्रेस करके more details पर जाएं अब list में contact details पर जाकर enter प्रेस करें अब party की जो भी contact details देना चाहते हैं वो यहाँ पर type कर दें अब हम इस screen को accept कर लेंगे और इस laser creation screen को भी accept कर लेंगे अब पूरा voucher बना लें अब हम इसका print preview देख लेते हैं उसके लिए पहले page up की प्रेस करेंगे अब control के साथ P की को प्रेस करेंगे preview देखने के लिए eye key प्रेस करेंगे और zoom के लिए alter और z keys प्रेस करेंगे ये देखिए invoice दिखाई दे रहा है इसमें हमारा और customer का नाम, पता और अन्य details तो दिखाई पड़ रही हैं पर party की contact details दिखाई नहीं दे रही है contact details प्रेंट करने के लिए हमें एक setting करनी पड़ेगी उसके लिए पीछे जाएं अब configure पर जाएं और अब type करें contact करने के लिए इस पर enter press करें कि देखिए ये yes हो गया है अब control और एसे इसे save कर लें चलिए अब preview देख लेते हैं ये देखिए अब invoice में party की contact details भी दिखाई दे रही है